2024 में बॉलीवुड की गाड़ी काफ़ी धीमी चल रही है। एक ही हफ्ते में दो बड़ी मूवीज का फेस्टिवल वीक पे बुरी तरह पिट जाना खाली थिएटर्स किसी पाप से कम नहीं है। लेकिन 2025 की बात अलग है, क्योंकि अभी से बॉलीवुड के हाथों में एक एटॉमिक बॉम्ब लग गया है। वो जो आज तक बॉक्स ऑफिस की हिस्ट्री में लिखे जाने वाले सारे रिकॉर्ड्स को आग लगा सकता है। शायद 2000 करोड़ वाली पहली फिल्म मिल जाएगी हमको। एनी गेसेस? war 2 की बात कर रही हूँ मैं, जिसकी रिलीज में पूरा एक साल रखा हुआ है, लेकिन सोशल मीडिया पर फिल्म का नाम अभी से ट्रेंडिंग में वायरल हो रखा है। इंडिया को वीएफएक्स का असली मतलब समझाने वाली फिल्म का डायरेक्टर, अपना खुद का देसी सुपर हीरो बनाने वाला एक्टर और इंडियन सिनेमा को ऑस्कर की ट्रॉफी दिलाने वाला स्टार, ये तीनों जब एक साथ आएंगे किसी फिल्म में तो धमाका तो होना ही था, लेकिन जिस तरीके से Photos लीक हो रहे हैं, ये धमाका कम और बॉम्ब की फैक्ट्री ज्यादा लग रहा है। hrithik roshan versus jr ntr, ये क्लैश जितना आप सोच रहे हो उससे कई ज्यादा बड़ा है। पहली बार ऐसा होगा जब नॉर्थ से लेकर साउथ तक पूरा इंडिया सिर्फ एक फिल्म देखेगा। और कमाल की बात जानते हैं, कहानी में सबसे बड़ा ट्विस्ट ये है कि लड़ाई हीरो वर्सेस विलन की नहीं है, बल्कि विलन वर्सेस विलन के बीच में होने वाली है। jr ntr, जिनको हम लोग स्पाई यूनिवर्स का थैनोस समझ रहे थे, सबसे खतरनाक विलन, वो एक्चुअली में इंडियन एजेंट हैं। तो फिर विलन कैसे, यही सोच रहे हो? आरआरआर में याद है अंग्रेजों के अगेंस्ट इनका सीक्रेट मिशन, जिसने रामचरण को इनके खिलाफ खड़ा कर दिया था, कुछ वैसा ही खतरनाक सीक्रेट war 2 में भी होने वाला है। तो इसका मतलब समझ आया आपको, जैसे वॉर में tiger श्रॉफ ऋतिक का पीछा कर रहे थे, इस बार ऋतिक jr ntr के पीछे पड़ जाएंगे। फिल्म का लेवल बढ़ गया है। tiger 3 का पोस्ट क्रेडिट सीन सिर्फ एक छोटा सा सीन, लेकिन ऋतिक के 3 सेकंड ने 3 घंटे की tiger 3 का पूरा Hype चुरा लिया था। उस सीन से एक बात तो पक्की है, jr ntr अगर शेर हैं तो hrithik roshan उनका शिकार नहीं बल्कि शिकारी बनके फिल्म में एंट्री मारेंगे। बुराई वर्सेस ज्यादा बुराई। और अब जिस तरीके के Photos लीक हो रहे हैं फिल्म के सेट से, एक बात तो पक्की है, war 2 ऐसा सिनेमा बनने वाला है जिसके लिए इंडियन फैंस नॉट रेडी हैं सर। hrithik roshan फाइनली अपने ओरिजिनल मास अवतार में कमबैक कर रहे हैं, तो jr ntr उनको बराबर की टक्कर देकर पब्लिक को शॉक कर रहे हैं। अब सबसे बेस्ट चीज बताती हूँ जिस वजह से मुझे पूरा भरोसा है कि war 2 अभी तक इंडिया में बनने वाली बाकी सारी मूवीज के रिकॉर्ड्स तोड़ सकती है। war 2 वो गलती बिल्कुल नहीं करेगी जो salman khan की लास्ट फिल्म tiger 3 ने की थी, जिस वजह से 1000 करोड़ वाली फिल्म उसका आधा भी नहीं कर पाई। ब्रेकिंग न्यूज ये है कि war 2 का कनेक्शन पिछली स्पाई मूवीज की तरह इंडिया पाकिस्तान से नहीं बल्कि चाइना से होगा। मतलब वाईआरएफ स्पाई यूनिवर्स पूरी तरह बदलने वाला है। फ्रेश कहानियां बनाई जाएंगी अब से, जिनको हम प्रिडिक्ट नहीं कर पाएंगे, कुछ डिफरेंट हटके ट्राई किया जाएगा। जैसे अभी तक फिल्मों में देश की लड़ाइयां दिखाई जाती थी, अब war 2 में ये बदल के पर्सनल राइवलरी हो जाएगी, एजेंट्स की पर्सनल जिंदगी को हाईलाइट करेंगे। और इसी वजह से न्यूज ये है कि war 2 में जॉन अब्राहम एज जिम की भी एंट्री होने वाली है। कर्नल साहब के दो सबसे बेस्ट एजेंट्स जिम और कबीर आमने सामने होंगे। मतलब ऋतिक वर्सेस जॉन, बॉलीवुड के फैंस जो सपने धूम के टाइम से देख रहे थे, अब वो फाइनली वाईआरएफ के स्पाई यूनिवर्स में जाके पूरे हो जाएंगे। और इन दोनों के बीच में jr ntr कैसे फिट होते हैं अभी से दिमाग लगाना पड़ रहा है। मतलब ऑलरेडी वाईआरएफ स्पाई यूनिवर्स पिछली मूवी से एक कदम आगे है। सोचो जब अयान मुखर्जी रणबीर कपूर के साथ ब्रह्मास्त्र जैसा सिनेमा बना के 400 करोड़ पार कर सकते हैं, तो इनके दोनों हाथों में एक तरफ जब क्रिश hrithik roshan और दूसरे में आर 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 jr ntr जैसे न्यूक्लियर वेपन आएंगे और वीएफएक्स से अयान का प्यार तो आप जानते ही हो। फाइनली हमें ऐसा सिनेमा देखने को मिल सकता है जिसपे हॉलीवुड का स्टिकर ना सही, लेकिन हाइप और क्वालिटी दोनों में हम अंग्रेजों से कम्पीट कर लेंगे। hrithik roshan फैंस मुस्कुराइए, बॉलीवुड का सबसे बड़ा कमबैक लोडिंग है सर। लेकिन ज्यादा हंसना मत, क्योंकि एनटीआर मेनिया को मैच करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो सकता है boss. Team Hrithik versus team NTR, कौन होगा war 2 का असली स्टार? आप किस साइड हो जल्दी से बता दो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.